नमस्कार, प्रोग्राम 8 पीएम में एक बार फिर आपका स्वागत है और मैं हूं दर्शपल गुप्ता। आज ईद है और PP News Line की ओर से सभी दर्शकों को ईद की बहुत बहुत मुबारक। जम्मू में आतंकी हमलों को देखते हुए सीडीएस जनरल अनिल चौहान ने आज जम्मू नगरोटा में एक मीटिंग ली है। बाद में पता चला कि रियासी में जो माता वैष्णो देवी के श्रद्धालुओं पे अटैक हुआ था, उसकी जांच एनआईए को सौंप दी गई है। आज सुबह हंदवाड़ा में भी एक टेररिस्ट को मारा गया और एक को जिंदा पकड़ा है। उससे बहुत सा हथियार और बहुत सी चीजें बरामद की गई हैं। जम्मू कश्मीर में चुनावों की हलचल भी तेज हो गई है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने जी किशन रेड्डी को यहाँ का चुनावों के लिए प्रभारी नियुक्त किया है। उसको देखते हुए बाकी की जितनी भी राजनीतिक पार्टियां हैं, उनमें भी हलचल तेज हो गई है। और एक बड़ी बुरी खबर है, वो ये है कि आज वेस्ट बंगाल में एक बहुत बड़ा रेल हादसा हुआ, वहां 15 कीमती जानें चली गई। और श्रीनगर में नितिन गडकरी और डॉक्टर जितेंद्र सिंह, इनकी अध्यक्षता में एक मीटिंग हुई है। जम्मू में जितने भी काम चल रहे हैं जम्मू कश्मीर के अंदर, टनल के और रोड के, उनकी समीक्षा की गई है। बहुत से ऐसे काम हैं जो अधूरे पड़े हैं, उन्हें जल्द पूरा करने की बात कही गई है। तो आइए अब नजर डालते हैं आज के समाचारों पर।
वो दिन दूर नहीं जब बसोली की रंजीत सागर झील में बनारस की तर्ज पर क्रूज बोट चलना शुरू हो जाएंगे। हिमाचल प्रदेश से सटी जम्मू कश्मीर की सीमा पर स्थित चला गांव और बनी की हसीन वादियों में पर्यटकों के लिए 3 से 5 सितारा होटल की व्यवस्था रहेगी। इसके साथ ही पश्मीना शॉल और चित्रकला के लिए प्रसिद्ध अंतर्राष्ट्रीय कला नगर बसोली में पर्यटन का विस्तार होगा। भारत दर्शन 2 योजना के तहत देश के 57 चिन्हित लोकेशन में से बसोली भी एक है, जिसे पर्यटन मंत्रालय ने थीम आधारित पर्यटन सर्किट के विकास के लिए स्वदेश दर्शन योजना के अंतर्गत अधिसूचित किया है। फिलहाल पर्यटन मंत्रालय इन टूरिस्ट सर्किट के लिए कंसल्टेंट नियुक्त करने में जुटा हुआ है। बसोली, बनी और सरथल तक के इस टूरिस्ट सर्किट में सबसे बड़ा क्षेत्रफल रंजीत सागर झील का है, जिसे सरकार पहले ही अंतर्देशीय जलमार्ग के रूप में मान्यता दे चुकी है। आधिकारिक सूत्रों की मानें तो केंद्र सरकार को भारत दर्शन चरण 2 के तहत 300 करोड़ रुपए की परियोजनाएं बनाकर भेजी गई हैं, जिनसे इन इलाकों के दिन भुरेंगे। पर्यटन बढ़ने के साथ रोजगार के द्वार खुलेंगे। दरअसल इस टूरिज्म सर्किट को बढ़ावा देने के लिए सरकार की ओर से बनी बसोली विकास प्राधिकरण का गठन किया गया है। बीते कुछ वर्षों में पर्यटन की गतिविधियों तो इलाके में शुरू हो ही गई हैं, लेकिन ज़्यादा बदलाव नहीं ला पाई हैं। इस बार परियोजना में आम लोगों के मनोरंजन से लेकर स्थानीय रोजगार और होम स्टे की व्यवस्था को तरजीह दी गई है। ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि भारत दर्शन का ये चरण 2 बसोली से बनी और फिर सरतल से भद्रवाह सर्किट को जोड़कर सीधा हिमाचल और पंजाब के पर्यटकों को आकर्षित कर पाएगा। दरअसल इस योजना के तहत सरकार का मकसद टिकाऊ ढांचों के साथ-साथ निवेश को आकर्षित करना है। लिहाजा आने वाले समय में पीपीपी मोड पर भी यहाँ कई सुविधाओं का विस्तार किया जाना है। केंद्र सरकार ने बसोली में अटल सेतु के जरिए सड़क मार्ग से जुड़े हिमाचल प्रदेश, पंजाब और जम्मू कश्मीर को जलमार्ग से जोड़ने की कवायद शुरू की थी। अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण द्वारा रावी दरिया को राष्ट्रीय जलमार्ग 84 घोषित कर भारतीय राजपत्र में भी शामिल किया गया है। लगभग 44 किलोमीटर के इस जलमार्ग में पर्यटन के साथ-साथ जलमार्गों की टैपिंग, अंतर्राज्यीय कनेक्टिविटी, मत्स्य पालन की संभावनाओं, जलमार्ग से सटे और सड़क मार्ग से दूर इलाकों को सीधे तौर पर जोड़ने सहित माल ढुलाई व यात्रियों को विभिन्न इलाकों तक पहुंचाने की संभावनाएं तलाशी जा रही हैं। ईद उल अजहा का त्यौहार जम्मू और कश्मीर दोनों संभागों में धूमधाम से मनाया जा रहा है। प्रदेश के 20 जिलों में ईदगाह में नमाजियों ने ईद अदा की और परिवार सहित प्रदेश और देश में अमन व सुख समृद्धि की दुआ की। जम्मू शहर की बात करें तो यहाँ 22 जगहों पर नमाज अदा की गई। इसमें ईदगाह जगियाना में 7 बजे, रेजिडेंसी ईदगाह में 7:30 बजे, सिद्धड़ा में सुबह 7:30 बजे, मलिक मार्केट ईदगाह में 6:30 बजे, तालाब खटीका में 8:30 बजे, जामिया मस्जिद करियानी तालाब बठिंडी में 7:30 बजे, रेलवे स्टेशन मस्जिद में 8 बजे, सुंजवां ईदगाह में 7:30 बजे, पुलिस लाइन छन्नी मस्जिद में 7:30 बजे, जामिया मस्जिद उस्ताद मोहल्ला में 6:30 बजे, कुंजवानी मस्जिद में 7 बजे, गोल मार्केट गांधीनगर में 6:30 बजे, बठिंडी मस्जिद में सुबह 7 बजे, पुल तवी मस्जिद में 9 बजे, नरवाल मस्जिद में 7 बजे, ईदगाह जानीपुर में 7:30 बजे, गोल मस्जिद जलालाबाद सुंजवां में 6:15 बजे, न्यू प्लाट में 9 बजे, अंजुमन इमामिया परिसर में 8:30 बजे, बठिंडी में सुबह 9 बजे अब नमाज अदा की गई। नमाज के बाद लोगों ने एक दूसरे को गले लगाकर ईद की मुबारकबाद दी, साथ ही खूब मिठाइयाँ भी बांटी। ईद के पर्व पर प्रदेश भर में सुरक्षा के कड़े प्रबंध किए गए हैं। सुबह से ही पुलिस अधिकारी विभिन्न ईदगाहों के नज़दीक मौजूद रहे। एसएसपी ने सुरक्षा व्यवस्था बनाए रखने के लिए ईदगाह क्षेत्र को विभिन्न सेक्टरों में बांटा था।
तमाम जम्मू वासियों को, पूरे जम्मू कश्मीर के वासियों को और पूरे हिंदुस्तान के वासियों को और उसके साथ साथ पूरे वर्ल्ड के जितने भी हमारे गुलदस्ते के वासी हैं सारे, सबको ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। कि हमारा एक हिंदुस्तान ही एक ऐसा मुल्क है कि जो एक गुलदस्ता है, जिसमें हर किस्म के मज़हब के लोग आपस में बहुत प्यार से रहते हैं और एक गुलदस्ता ऐसा है कि जो कहीं पे भी वर्ल्ड में नहीं मिलने को मिलता। यहाँ ईद भी आई है, यहाँ दिवाली भी होती है, यहाँ होली भी मनाई जाती है, यहाँ गुरपुरब भी मनाया जाता है, यहाँ हर त्यौहार जो है आपस में बहुत खूबी प्यार से मनाया जाता है। और आज के दिन ये ईद उल अज़हा जो है एक बहुत महत्वपूर्ण, जैसे बाकी त्यौहार हैं उनमें से एक बहुत महत्वपूर्ण त्यौहार जो है ईद उल अज़हा है। और ईद उल अज़हा के मौके पे तमाम जम्मू वासियों को मुबारकबाद देता हूँ और साथ में रिक्वेस्ट करता हूँ कि हमें एक गुलदस्ते की तरह रहना चाहिए, प्यार मोहब्बत और शफ़क़त की तरह रहना चाहिए और अपने जम्मू कश्मीर को इसी तरह से पूरे वर्ल्ड में एक गुलदस्ते की तरह वर्ल्ड में खूबसूरत गुलदस्ता पेश करना चाहिए, चाहे वो किसी भी तरक्की के हिसाब एतबार से हो।
कश्मीर घाटी तक रेल पहुंचने का ड्रीम प्रोजेक्ट पूरा होने के करीब है। रविवार को संगलदान रियासी ट्रैक के परीक्षण के लिए इंजन चलाया गया। रेलवे अधिकारियों ने बताया कि ट्रायल पूरा पूरी तरह से सफल रहा। जम्मू के रियासी जिले के सावलाकोट से चलकर दोपहर तीन बजे इंजन रियासी रेलवे स्टेशन पर पहुंचा। इंजन आने की सूचना पर लोग स्टेशन पर पहुंच गए। जैसे ही इंजन बक्कल सुरंग पार कर सायरन बजाता हुआ रियासी पहुंचा तो स्टेशन भारत माता की जय से गूंज उठा। इस ट्रैक पर विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे पुल भी बना हुआ है। इस पुल से ट्रेन में बैठकर गुजरने का सपना रेलवे सुरक्षा आयुक्त की हरी झंडी मिलने के बाद पूरा होगा। सीआरएस डीसी देशभाल का 46 किलोमीटर लंबे संगलदान रियासी ट्रैक के निरीक्षण के लिए 27-28 जून को दो दिवसीय दौरा प्रस्तावित है। आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि संगलदान से रियासी के बीच पहली ट्रेन को हरी झंडी 30 जून को दिखाए जाने की संभावना है। उत्तर रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी दीपक कुमार ने बताया कि उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक के इस महत्वपूर्ण खंड पर रेल चलना सीआरएस के निरीक्षण पर निर्भर करता है। सीआरएस के निर्धारित निरीक्षण से पहले संगलदान से रियासी तक का काम पूरा हो जाएगा। दो सौ बहत्तर किलोमीटर यूएसबीआरएल परियोजना में से 209 किलोमीटर के दो चरणों में से शुरू किया गया था। 118 किलोमीटर काजीकुंड बारामूला खंड का पहला चरण अक्टूबर 2009 में शुरू हुआ। उत्तरी कश्मीर के बांदीपुरा जिले में रविवार को आधी रात से आतंकियों से मुठभेड़ जारी है। दो से तीन आतंकियों के घिरे होने का अंदेशा है। सूत्रों के अनुसार इनमें से एक आतंकी मुठभेड़ के दौरान ढेर हो गया। अभी आधिकारिक पुष्टि बाकी है। पुलिस के अनुसार जिले के अरगाम में आतंकियों की मौजूदगी की सूचना पर तीन पैरा, तेरह राष्ट्रीय राइफल्स तथा बांदीपोरा पुलिस के जवानों ने गांव की घेराबंदी कर तलाशी अभियान शुरू किया। इस दौरान घेरा सख्त होते देख छिपे आतंकियों ने फायरिंग शुरू कर दी। जवाबी कार्रवाई में मुठभेड़ शुरू हो गई। सुरक्षा बलों के वरिष्ठ अधिकारी मौके पर पहुंच गए हैं। पूरे इलाके की घेराबंदी कर रखी है ताकि आतंकी अंधेरे का फायदा उठाकर भागने में सफल ना हो सकें। गांदरबल जिले के जोजिला के पास रविवार को पहाड़ से गिरे एक पत्थर की चपेट में आने से कार सवार दो लोगों की मौत हो गई, जबकि तीन अन्य घायल हो गए। घायलों को इलाज के लिए श्रीनगर भेज दिया गया है। एक अधिकारी ने बताया कि रविवार को जोजिला के पास पानी माता इलाके में एक आल्टो कार पहाड़ी से गिरे बड़े पत्थर की चपेट में आ गई। हादसे में महिला और एक बच्चे की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि तीन यात्री गंभीर रूप से घायल हो गए। घायलों को प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र सोनमर्ग में ले जाया गया, जहां से उन्हें श्रीनगर रेफर कर दिया गया। गांदरबल पुलिस मामले की जांच कर रही है। जम्मू के शकुंतला चौक पर पेड़ की टहनी गिरने से दो गाड़ियां क्षतिग्रस्त हो गईं, जिसमें टेम्पू ट्रैवल और मारुति कार को क्षति पहुंची है, लेकिन गनीमत ये रही कि किसी के जान का कोई नुकसान नहीं हुआ। जम्मू में हुए आतंकी हमले में शहीद हुए बेकसूर भारतीयों को श्रद्धांजलि के रूप में विश्व हिंदू परिषद द्वारा पथ यात्रा श्री रणवेश्वर मंदिर परेड से शुरू हुई, जिसमें हाथ में मोमबत्तियां लेकर शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की गई।
आकर के यहाँ पर इस्लाम के नाम पर आतंक फैला रहे हैं। यहाँ पर कौन है जो चिट्टे की तस्करी कर रहे हैं? यहाँ पर कौन है जो रेत बजरी की तस्करी कर रहे हैं और हमारे एनवायरनमेंट के साथ खेल रहे हैं, जंगल के जंगल काट रहे हैं? क्या वो आतंकवाद नहीं है? ये कई तरह का आतंकवाद यहाँ चल रहा है। कौन लोग हैं जो लोगों की जमीनों पर, फॉरेस्ट की जमीनों पर कब्जे करके और समाज को खराब कर रहे हैं, एनवायरनमेंट को डैमेज कर रहे हैं? आज समय आ गया है कि हमें खुल करके बोलना है। हम केवल भाईचारा भाईचारा नहीं और ना ही किसी का चारा बनने वाले हैं। ये समाज को भी सोचना होगा और सरकार को भी सोचना होगा।
देश भर की तरह प्रदेश में भी ईद का त्यौहार धूमधाम के साथ मनाया गया। जम्मू के ईदगाह में नमाज अदा की गई और एक दूसरे को गले लगाकर ईद की मुबारकबाद दी गई और साथ ही साथ मिठाइयाँ भी बांटी गई।
हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, जितने भी हो, हम सबको यही कहना चाहते हैं कि भाईचारा बना के रखें और ये हमारा ईद का त्यौहार है, हम सब मिलके बनाते हैं और इससे अच्छा है कि आप आगे भी बनाते ही रहें।
को बोलेंगे, जितने भी हमारे भाई अब देख रहे हैं इस टाइम पे, सबको बोलेंगे ईद मुबारक और सबसे भाईचारे में रहने के लिए बोलेंगे। जितने भी जम्मू कश्मीर के लोग हैं, सब आपस में मिल के रहे, प्यार से रहे, तो बस यही हम पैगाम देना चाहेंगे छोटा।
कल आठ बजे फिर आपसे भेंट होगी, तब तक इजाजत दीजिए, नमस्कार।